हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Dr G K Sharma। आज हम बात करेंगे chest physiotherapy के बारे में। Chest physiotherapy क्या है, कब लिया जाता है, कैसे लिया जाता है, ठीक है। आज इस वीडियो में पूरी जानकारी बताएंगे, डिटेल में बताएंगे। और कोविड के दौरान chest physiotherapy का कोविड में बहुत अहम भूमिका रही है, पूरी डिटेल में जानेंगे। वीडियो में देर तक बने रहें। अगर वीडियो इस चैनल पर नए हैं कृपया लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। Chest physiotherapy को हिंदी में डिटेल में जानेंगे। फेफड़े से जुड़ी किसी तरह के संक्रमण से ग्रसित मरीजों में तथा इसकी वजह से सांस की समस्या से मरीजों में chest physiotherapy काफ़ी कारगर सिद्ध हो सकती है। Chest physiotherapy क्या है? जी हाँ, इसका सीधा सा जवाब ये है कि chest physiotherapy की एक तकनीक है। Chest physiotherapy एक ऐसी तकनीक है जिसके द्वारा किसी कारण लंग्स की समस्या होने की वजह से जब कफ या बलगम आसानी से बाहर नहीं आ पाते हैं तथा इससे सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, तब chest physiotherapy किया जाता है या Chest Therapy दिया जाता है। इससे मरीजों के फेफड़े, फेफड़ों की स्थिति काफ़ी बेहतर हो जाती है तथा उसे सांस लेने में भी आसानी होने लगता है। फेफड़ों से, फेफड़ों में समस्या कई प्रकार से हो सकते हैं, जैसे कि chest physiotherapy डिफिशियंसी की बात करें तो chest physiotherapy की परिभाषा हम इस तरह से देते हैं कि chest physiotherapy कई अलग-अलग एक्सरसाइज टेक्निक का समूह है जो कि लंग्स को बेहतर बनाने में मदद करता है। रिमूवल ऑफ सेक्शन को भी बढ़ावा देता है। इसके फलस्वरूप मरीज को सांस लेने में आसानी होती है। यदि यानी कि chest physiotherapy में कई अलग-अलग तरह के एक्सरसाइज किए जाते हैं। इन सभी एक्सरसाइज को मिलाकर के ही chest physiotherapy नाम दिया जाता है या नाम दिया गया है। Chest physiotherapy हमेशा एक विशेषज्ञ फिजियोथेरेपिस्ट के द्वारा दिया जाता है। कई कंडीशन में मरीज को chest physiotherapy इसलिए भी दी जाती है ताकि मरीज को किसी तरह के फेफड़े से संबंधित समस्याओं का सामना ना करना पड़े तथा वो अपनी सांस आराम से ले सके। खासकर वैसे मरीज जो बेड रिडन होते हैं या यानी बिस्तर पर आ जाते हैं तथा खुद तथा खुद से मूवमेंट नहीं कर पाते हैं, या कह सकते हैं खुद से मूवमेंट नहीं कर पाते हैं, चल चल भी नहीं पाते हैं, करवट भी नहीं ले पाते हैं, या विशेष रूप से chest physiotherapy उन्हें दी जाती है और उनको भी दी जाती है सर्जरी से पहले जिनकी ऑक्सीजन लेवल कम है, ठीक है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, ऑक्सीजन पे है या सर्जरी होने वाली है।
ठीक है, उस समय भी उनको Chest Therapy दो तीन दिन चार दिन करवाया जाता है, इससे ऑक्सीजन लेवल पहुंच जाती है, कार्डियो को दिखाया जाता है, उनकी निगरानी में जब लेवल मेंटेन होता है तब उनको सर्जरी में ले जाया जाता है। किसी प्रकार की भी सर्जरी हो सकती है। थेरेपी कैसे किया जाता है? Chest physiotherapy एक्सरसाइज में कई अलग अलग तरह के एक्सरसाइज दिए जाते हैं, या कहें कि चेस्ट चीज़ों के कई अलग अलग प्रकार के होते हैं, लेकिन हम आपको इस वीडियो में chest physiotherapy एक्सरसाइज के सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए गए तकनीक के बारे में बताने जा रहे हैं। Chest physiotherapy में सबसे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल चेस्ट परक्यूजन टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है। इस टेक्निक को क्लैपिंग या चेस्ट क्लैपिंग एक्सरसाइज भी कहा जाता है या टोपोटिमेंट टेक्निक भी कहा जाता है। इस तकनीक में होता यह है कि मरीज के शरीर पर हाथ के सहारे धीरे धीरे क्लैपिंग किया जाता है, कप जैसे बना करके क्लैपिंग किया जाता है, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं फोटो में। इससे आसान भाषा में कहें या समझें कि हाथ को हल्का सा मोड़े कप के टाइप बना लिया जाता है और उस मरीज के सीने में शरीर पर धीरे धीरे चोट दिया जाता है, थपथपाया जाता है। इस तरीके से मरीज को बिल्कुल चोट नहीं लगती है और इस बात का पूरा ध्यान रखा जाता है और मरीज से बार बार पूछा जाता है कि कहीं आपको चोट तो नहीं लग रही है। दोनों तरफ से हाथों को बराबर एक बराबर, ठीक है, थपथपाया जाता है या क्लैपिंग किया जाता है कप बनाकर, ठीक है, पूरा ध्यान रखना होता है तथा दोनों हाथों से एक बार चोट नहीं दिया जाता है। Chest physiotherapy में क्लैपिंग में क्लैपिंग वैसी जगह पर किया जाता है जहां से इसका असर सीधे फेफड़े पर होता है, ताकि वहां से म्यूकस रिलीज हो जाए या रिलीज हो सके तथा फेफड़ों में सांस लेने की क्षमता बढ़ जाए। हमारे शरीर में फेफड़े, जो हमारा लंग्स होता है फेफड़ा, ठीक है, जो ब्रेस्ट बोन इसको बोलते हैं चेस्ट में इसको ब्रेस्ट बोन होता है, ब्रेस्ट बोन के ही जस्ट नीचे लंग्स होता है, ठीक है, जैसे कि आप ऊपर देख सकते हैं। इसलिए Chest physiotherapy में क्लैपिंग टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए मरीज मरीज के चेस्ट पर तथा मरीज के चेस्ट पर तथा ठीक पीछे तथा चारों ओर क्लैपिंग किया जाता है, जैसे कि आप इस फोटो में देख रहे होंगे। क्लैपिंग करते समय एक बात का ध्यान देना होता है कि मरीज के शरीर पर दोनों हाथों से एक साथ चोट ना हो, बल्कि अगर पहले मरीज के शरीर पर दाहिने हाथ से क्लैप किया जाता है तो बायां हाथ उस समय हवा में होना चाहिए और जब बायां हाथ मरीज के शरीर पर आ जाए तो दाहिना हाथ हवा में होना चाहिए। physiotherapy अगर क्वालिफाइड physiotherapy एजुकेटेड physiotherapy होंगे तो ऐसा ही करेंगे। Chest physiotherapy के दौरान क्लैपिंग की प्रक्रिया थोड़ी तेज होती है और मरीज प्रक्रिया थोड़ी तेज होती है तभी मरीज को इसका पूरा लाभ मिल सकता है या मिल पाता है। Chest physiotherapy कैसे होता है? Chest physiotherapy कैसे जाता है आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा, लेकिन Chest physiotherapy यहीं ख़त्म नहीं होता है।
क्योंकि इसके कई चरण होते हैं। क्लैपिंग के बाद अगले चरण के तहत मरीज को बिठाया जाता है या मरीज की स्थिति को देखते हुए उसे बिस्तर पर ही लिटा दिया जाता है, ताकि मरीज कफ को मुंह से मुंह के द्वारा बाहर फेंके या फेंक सके। इस प्रक्रिया को पोस्चरल ड्रेनेज कहा जाता है, जैसे वो ऊपर वीडियो में देख रहे होंगे। इसकी स्थिति के हिसाब से मरीज को बैठाकर भी तथा अलग-अलग स्थिति में भी लटकाकर लिटाकर chest physiotherapy दिया जाता है। Chest physiotherapy का उद्देश्य क्या है? Chest physiotherapy का जो सबसे बड़ा और पहला उद्देश्य यह होता है, उपदेश यह होता है, वह यह होता है कि फेफड़े, फेफड़ों में जमे हुए सिक्रीशन को बाहर निकाला जाता है, बाहर निकाला जाए तथा इसके द्वारा दूसरा उद्देश्य मरीज के श्वसन नली को क्लियर करना होता है, ताकि मरीज अपनी सांस आसानी से ले सके और छोड़ सके। Chest physiotherapy का दूसरा उद्देश्य फेफड़ों की क्षमता को बढ़ाना होता है तथा फेफड़ों को ज़्यादा खराब होने से भी बचाता है। अगर मरीज के फेफड़ों में सिक्रेशन जम जाता है तो धीरे-धीरे यह फेफड़े को डैमेज करने लगता है। इससे मरीज इससे मरीज के सांस लेने की समस्या बढ़ती चली जाती है। अतः chest physiotherapy के द्वारा मरीज के फेफड़ों को कोलैप्स होने से भी बचाया जाता है। फेफड़ों में समस्या होने पर मरीज को सांस लेने में भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। अतः chest physiotherapy के द्वारा मरीज के साथ मरीज को सांस लेने को भी आसान बनाया जाता है। अतः chest physiotherapy के द्वारा मरीज के सांस लेने को भी आसान बनाया जाता है। Chest physiotherapy का एक और प्रमुख उद्देश्य यह होता है कि वह यह होता है कि मरीज के वेंटिलेशन परफ्यूजन रेशियो को बेहतर किया जा सके तथा गैस एक्सचेंज को इम्प्रूव किया जा सके। Chest physiotherapy एक्सरसाइज कब दिया जाता है? अब तक आपको समझ में आ ही गया होगा कि एक chest physiotherapy क्यों दिया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि खास तौर से किन किन स्थितियों में मरीजों को Chest Therapy या chest physiotherapy, चेस्ट एक्सरसाइज की जाती है। कफ या बलगम नहीं फेंक पाते हैं, ऐसे में समस्या बढ़ने लगती है। इस स्थिति से निकलने के लिए उन्हें chest physiotherapy की chest physiotherapy की सलाह दी जाती है। Chest physiotherapy आमतौर से asthma, chronic obstructive pulmonary disease यानी सीओपीडी की स्थिति में दिया जाता है और ब्रोंकाइटिस या ब्रोंकाइटेसिस, ब्रोंकाइटिस या सिस्टिक फाइब्रोसिस होने की स्थिति में दिया जाता है। निमोनिया होने पर भी physiotherapy या chest physiotherapy काफ़ी कारगर साबित हो सकती है, जिससे निमोनिया होती है। निमोनिया होने पर भी मरीजों को सांस लेने में दिक्कत की सामना होने लगती है, ठीक है, तथा वह भी कफ या बलगम नहीं फेंक पाते हैं, ऐसे में समस्या बढ़ने लगती है।
इस स्थिति से निकलने के लिए उन्हें chest physiotherapy की chest physiotherapy की सलाह दी जाती है। यह वही वजह है कि कोरोना वायरस की वजह से जिन व्यक्तियों की निमोनिया होता है, जिन व्यक्तियों को निमोनिया हुआ है, उन्हें भी अब chest physiotherapy दिया जा रहा है। इन कंडीशन के अलावा वैसे मरीज़ को लंबे समय से लंबे समय से बेड पर हैं तथा अपने आप हिल डुल नहीं पाते हैं, उठ नहीं पाते हैं, तो उन्हें उन्हें भी समस्या इस समस्या से बचाने के लिए chest physiotherapy दिया जाता है। Chest Therapy कब नहीं देना चाहिए? Chest Therapy की बात करें तो कई ऐसी स्थिति होती है जैसे कि Chest Therapy देने से मना कर दिया जाता है। आमतौर से जिन मरीजों की फेफड़े की सर्जरी हुई है, जी हाँ, आमतौर से जिन मरीजों की फेफड़े फेफड़ों की सर्जरी हुई है या किसी मरीज़ के किसी मरीज़ को फेफड़े का कैंसर होता है तो उसमें chest physiotherapy देने से मना कर दिया जाता है। इसके अलावा वैसे मरीज़ जिनकी हेड या नेक इंजरी, गले या गर्दन के आसपास कहीं किसी प्रकार का जख्म हो तो उन्हें भी chest physiotherapy नहीं दी जाती है। इसके अलावा वैसे मरीज मरीज जिन्हें जिन्हें एक्यूट स्पाइन कॉर्ड इंजरी हो उन्हें भी chest physiotherapy देने से मना कर दिया जाता है। या बर्न पेशेंट को भी ये एक्सरसाइज नहीं देनी चाहिए। वैसे मरीज जिन्हें ब्लड प्रेशर अचानक से ऊपर नीचे होता है उन्हें भी नहीं देनी चाहिए। थोरेक्स के आसपास जिन मरीजों की हाल ही में कोई सर्जरी हुई है या हुई हो या इस रीजन से इस रीजन में कोई समस्या हो तो एक्सरसाइज नहीं देनी चाहिए। वैसे मरीज जो कि इस तरह के हृदय गति से ग्रसित हों तो उन्हें भी एक्सरसाइज नहीं देनी चाहिए। कुल मिलाकर यही वो कंडीशन है जिसमें chest physiotherapy नहीं देना है। इसके अलावा chest physiotherapy देने से पहले मरीज़ की अच्छे से जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए और physiotherapy अच्छे होंगे, पढ़े लिखे होंगे, जानते होंगे तो जांच पड़ताल ज़रूर करेंगे। कुछ भी असामान्य लगने पर एक्सरसाइज नहीं देंगे और नहीं देनी चाहिए। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो में Chest Therapy physiotherapy किसे कहते हैं, चेस्ट दे, chest physiotherapy देने का तरीका क्या होती है, ठीक है, कब नहीं देनी चाहिए, साइड इफेक्ट क्या होते हैं, ठीक है, chest physiotherapy कब देना है कब नहीं देना है, आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। चेस्ट फिजियो के बारे में एक बात हमेशा ध्यान रखें कि chest physiotherapy सिर्फ और सिर्फ एक एक्सपर्ट physiotherapy द्वारा ही दिया जाना चाहिए। इसे खुद से घर पे कभी दोहराने की कोशिश ना करें, अन्यथा मरीज को फायदा होने के बजाय नुकसान भी हो सकता है, झेलना पड़ सकता है, आप भी परेशान हो सकते हैं, घर वालों को भी परेशान कर सकते हैं। इसलिए हमेशा आप क्वालिफाइड physiotherapist से ही chest physiotherapy ही करवाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।